मेरा नाम गीता कपुसामे है मैंने MBA किया है और मेरे पास cooperative management में डिपलोमा भी है जब मैंने कंपनियों में नौकरी के लिए अपलाई किया तो मुझे कोई नौकरी नहीं मिली लोग सिर्फ हमारा हुलिया देखते हैं हमारी सलाहियते नहीं वो मुझे से जान छुडाने के लिए कहते कि आपको कॉल करेंगे इसलिए गीता ने खुद से कुछ करने का फैसला किया जुनूबी इंडियन रियासत तामिलनाडू से तहल्लुक रखने वाली 31 साला गीता ने सोचा कि उन्हें अपना कारोबार शुरू करना चाहिए इस एक सिलाई मशीन थी हम इखटे होए और डिसेबर्ट लोगों को मुलासमत देने का फैसला किया हमने एक दुकान ढूंडी और सोचा कि अपने जैसे लोगों को काम पर रखेंगे तो हमने गार्मंट्स का एक छोटा सा यूनिट शुरू किया और उनको मुलासमत पर रखा एश्वरी गीता की टीम में तीन महीने पहले शामिल हुई मैं डिसेबल्ड हूँ और सिर्फ गुठनों पर चल सकती हूँ मेरे शोहर भी डिसेबल्ड है हम रोजगार के बगैर मुश्किल में थे हम जहां भी नौकरी की तलाश में गए हमें ये कहकर नौकरी नहीं दी गए कि आप डिसेबल्ड है आप वक्त पर काम पर नहीं आ सकती क्योंकि आप सही तरह से चल नहीं सकती फिर गीता ने मुझे बताया कि उन्होंने एक गार्मिंट्स यूनिट शुरू किया है और डिसेबल्ड दोगों को मुलाजमत पर रख रही है गीता का कहना है कि डिसेबल्डी काम्याबी की राह में रकावट नहीं बननी चाहिए और वो सब को एक ही पैगाम देना चाहती है मैं डिसेबल्ड हूँ और मेरा एक बड़ा खाब है किसी डिसेबल्ड शख्स को रिजेक्ट नहीं किया चाहिए जैसे मुझे काम की जगों ने रिजेक्ट कर दिया था लहाजा जितना हम से हो सके हम रिजेक्टिड डिसेबिल्ट लोगों को मलास्मत दे रहे हैं जिसमानी माजूरी एक बड़ी रुकावट नहीं हर एक में टैलेंट होता है अगर मैंने खुद को डिसेबिल्ट समझा होता तो मैं कुछ भी ना कर पाती मुझे अपने उपर एत्माद था